हेलो गाइज आप सभी कस्वागत हैं हमारे एक और वीडियो में बहुत सारे बच्चों ने हमसे एक क्वेशन पुछा था कि सर सीडिंग और स्पेशल सीडिंग में क्या अंतर है जरा हमें मदद करिए हैल्प करिए तो मैं लेके आया हूँ एक शॉट वीडियो जो कि काफी छोटा रहेगा देखे यहाँ पे सीडिंग लिखा हुआ है मैंने और सीडिंग कब दी जाती है किस कंडिशन के विए से दी जाती है मैं आपको पढ़के बताता हूँ ठीक है मैं आपको हिंदी में भी इसका पूरा ट खेल सकती हैं with weak teams or all strong teams might have been grouped मतलब जो सारी मजबूर टीमें हैं वो एक साथ किसी group में ना आ जाए upper half में ना आ जाए lower half एं lower half ठीक है और कमज़ोर टीम के साथ ऐसा match ना हो जाए कि जिसके विज़े से मजबूर टीम competition से बाहर हो जाए जो competition का romance है वो at least बना रहे मतलब वो खत so some strong teams have the possibility to be eliminated in the primary rounds मतलब शुरुवात का जो round है first round में कहीं ये team में बाहर ना हो जाए इसलिए इन teams को seeding दी जाती है ठीक है अब seeding देने के दौरान हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए these teams are played separately in their quarters मतलब अगर 4 quarter है 4 seeding दी जा रही है तो seeding सभी में एक एक आएगी upper half and lower half second condition और मैं आपको बता दाओं these teams play in second round seeding simple seeding या seeding जो शब्द है ये second round में play करने वाली teamों को दिया जाता है अब आजाते हैं special seeding के लिए in special seeding the seeds players or teams participate directly in the quarter final and semi final they need not wait for longer duration उन्हें लंबे समय तक इन्जार नहीं करना होता ये इतनी जादा strongest team है जो होती है अपने competition में बागी teamों की अपेक शाल जो strongest team होती है उनको special seeding दी जाती है और ये सीदे के सीदे आपका quarter final और semi final खेलती हैं तो अमीदे सब बच्चों के doubts दूर हो गये होंगे तो अ super fast series of chapter wise physical education so guys wait करिए super fast series का chapter wise जो आपकी आने वाली है इसी channel पे अपने सबी friends को हमारे channel के साथ जोड़ लीजे so मिलते हैं अगले video में thank you